भाई और बहनों, बीते 5 वर्षों से महायुति की सरकार ने केंद्र में भी और Maharashtra में भी Shivaji Maharaj के संस्कारों के अनुसार ही काम करने का पूरा प्रयास किया है। राष्ट्र रक्षा और राष्ट्रवाद को हमने प्राथमिकता दी है। भारत भूमि पर बुरी नजर रखने वालों को मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। Shivaji Maharaj ने राष्ट्र रक्षा के लिए सशक्त सेना को प्राथमिकता दी। उस काल में भी उन्होंने एक सशक्त नौसेना का निर्माण किया था। बीते 5 वर्षों में हमारी सरकार ने भारत की सेना को दुनिया की ताकतवर सेनाओं की पंक्ति में ला करके उस श्रेणी में खड़ा कर दिया है। जल हो, थल हो, नभ हो या अंतरिक्ष हो, एक के बाद एक आधुनिक अस्त्र शस्त्र आज भारतीय सेना का एक अटूट हिस्सा बन रहा है। राष्ट्र रक्षा के लिए, राष्ट्र के एकीकरण के लिए महायुति की सरकार ने ऐसे फैसले लिए हैं जिनको लेने की हिम्मत पहले नहीं दिखाई देती थी। लेकिन दुर्भाग्य की बात यह है कि आज यहां Maharashtra में जो हमारे विरोध में खड़े हैं, उन्होंने राष्ट्र रक्षा के लिए उठाए गए हर कदम का विरोध किया। भाइयों और बहनों, Satara ने Maharashtra के लिए अनेक शूरवीर दिए हैं। यहां के अपसिंगे मिलिट्री गांव तो जैसे राष्ट्र रक्षा के लिए ही समर्पित है। वहां के घर घर से राष्ट्र रक्षक निकले हैं। ऐसे संस्कार जहां के हो, वहां राष्ट्र का हित करने वाली राजनीति को जगह भला कैसे सहन हो सकती है। यही कारण है कि कांग्रेस और एनसीपी के नेता जब हमारे वीर जवानों के शौर्य पर सवाल उठाते हैं, तो सबसे ज्यादा ठेस मेरी ये Satara की भूमि को पहुंचती है। जब ये राफेल जैसे आधुनिक जहाज को लेकर अपप्रचार करते हैं, तो मुझे विश्वास है कि राष्ट्रभक्तों की धरती को अपार पीड़ा होती है। जब ये आर्टिकल 370 को लेकर अफवाहें फैलाते हैं, तब पूरा Satara गुस्से से भर जाता है। जब वीर सावरकर जैसे राष्ट्र नायकों को ये बदनाम करने का प्रयास करते हैं, तब Satara का पारा सातवें आसमान पर चढ़ जाता है।